तो ये वक्तव्य है अरबी-फ़ारसी-मुक्त हिन्दी पे। अब आप लोग कहेंगे कैसा शीर्षक लग गया है, ये बड़े सांप्रदायिक हो गए नित्यानन्द मिश्र। तो मैं इसमें बता रहा हूँ कि ये आ, क्या है ये अरबी-फ़ारसी-मुक्त हिन्दी और बाज़ारू खिचड़ी से आर्य भाषा। अब आप आर्य अनार्य की बात कर रहे हैं, लेकिन आर्य शब्द का क्या अर्थ है संस्कृत में, ये हम भूल कर आर्य शब्द जिस संदर्भ में विदेशियों ने प्रयोग किया उसी को अर्थ मानकर उसका प्राथमिक अर्थ कर बैठें तो ये हमारा दौर्भाग्य है। आर्य शब्द का जो अर्थ है उस पर हम आएंगे, तो आर्य भाषा का क्या अर्थ है इस सब पर चर्चा होगी। आ, तो यहाँ की विषय वस्तु है, पहले मैं बोलूँगा कि क्या मेरे विचार से बाज़ारू खिचड़ी क्या है और आर्य भाषा क्या है। और बाज़ारू खिचड़ी में भी एक एक शब्द फारसी का, एक शब्द हिंदी का, और आर्य भाषा में दोनों शब्द संस्कृत के हैं। आ, और क्यों आवश्यकता है आर्य भाषा हिंदी की, क्यों आवश्यकता है अरबी-फ़ारसी-मुक्त हिन्दी की, ये मेरे विचार हैं आ, जो मैं आपके सामने प्रस्तुत करूंगा। आ, और किस प्रकार बाज़ारू खिचड़ी से आर्य भाषा हिंदी तक की यात्रा हम लोग करें, उसके लिए वर्ण शुद्धि कैसे हो, शब्द शुद्धि कैसे हो, वाक्यांश शुद्धि कैसे हो और वाक्य शुद्धि कैसे हो। और फिर अंत में प्रश्न उत्तर का प्रश्न उत्तर के लिए हम समय देंगे। तो सब सब सर्वप्रथम मैं ये इस बात पर प्रकाश डालना चाहूँगा, क्या हिंदी शब्द फारसी का है? आ, आ, ये बहुधा तो हमें यही बताया जाता है कि हिंदी शब्द फारसी का है, सिंधु संस्कृत का शब्द है जो जाकर फारस में बना हिंदू, उससे उससे आया भारत में हिंदू और उससे बना हिंदवी, उससे हुई, हुई हिंदी। पर यहाँ पे मैं कुछ विचार प्रस्तुत करना चाहता हूँ और मैं अकेला व्यक्ति नहीं हूँ जो इस विषय पर ऐसा बोल रहा है, इस पर हम आएंगे। भारत की अनेक पश्चिमी भाषाओं में स का ह होता है। आप में से कितने लोगों ने हेरा फेरी देखी है? आपको ओम प्रकाश का चरित्र स्मरण है? ओमपुरी का। वो क्या क्या लेने आता है? पैहे लेने आता है। तो पैसे, पैहे, स को ह। गुजराती, यहां कोई गुजराती जानता है? हवारे हांजे सवारे सांजे। आ, तो आ, हमारी एक, मैं जब बचपन में गुजरात में था तो हमारे घर एक परिचारिका थी, उसका नाम था सुंदर। तो जब कभी उसकी बहन आती थी तो बोलती थी, हुंदर काले हवारे हाथ वागे आवहे, जो कि है सुंदर काले सवारे सात वागे आवसे को हुंदर काले हवारे हाथ वागे आवे। तो स का ह गुजराती में बहुधा होता है और दोनों उच्चारण चलते हैं, सवारे सांझे हवारे हांजे। बहुधा ऐसा है कि ग्राम्य क्षेत्रों में अथवा ग्राम्य लोग ह का उच्चारण करते हैं, सुशिक्षित वर्ग में स का उच्चारण मिलता है, परंतु यह सार, सार्वत्रिक नियम नहीं है। अच्छा, भीली में बहुत होता है। भीली पश्चिम भारत की भाषा है, मैं भीली जानता तो नहीं हूँ, पर ऐसा एक पत्र मैंने पढ़ा था जिसमें था कि भीली में स का ह होता है। मारवाड़ी में मैंने सुना होता है।
आसाम में भी।
आसामी में भी होता है, ये मेरे लिए नया है। और मराठी में भी होता है, नहीं होता है, लेकिन मराठी में दस को दहा बोलते हैं, संभवतः होता है। और आप कहें कि शब्द के अंत में या मध्य में ही होता है, तो गुजराती मारवाड़ी में शब्द के आदि में भी होता है। तो क्यों हम मान लें कि फारस जाकर ही सिंधु हिंदू बना? क्या इस संभावना को निरस्त, को पूरी तरह निरस्त कर दें कि सिंधु शब्द भारत की ही किसी पश्चिमी बोली में हिंदू हुआ और बोलचाल की भाषा में चलते चलते फारस पहुंचा और वहां लेखन में पहले आया क्योंकि वहां लेखनी, लेखन की प्रथा थी? ऐसा संभव है कि नहीं है? संभव तो है। दूसरी बात, संस्कृत में सिंधु और हिंदू दोनों शब्दों की व्युत्पत्ति मिलती है। इस पर आप पुरी शंकराचार्य से भी चर्चा कर लें। और सिंधु की तो पूरी व्युत्पत्ति है, स्यंदते इति सिंधु, उणादि सूत्र से उत्पत्ति है, और हीनम दूषयति इति हिंदू, दोनों शब्द संस्कृत में मेरुतंत्र में हिंदू शब्द का प्रयोग है, जिसको कुछ लोग कहते हैं कि बहुत पीछे का रचा गया है। जो भी है, सिंधु की तो व्युत्पत्ति है ही और सिंधु संस्कृत का शब्द है ही। तो क्या संस्कृत शब्द का प्राकृत उच्चारण करने से वो विदेशी हो जाएगा? अब कहते हैं पंजाब फारसी का शब्द है, अब पंच संस्कृत है, उसको पंज देशी में कहते ही हैं, पंजा कहते हैं कि नहीं कहते हैं? जिस पंजे को अभी कितनी सीटें मिली मैं जानता नहीं, तो पंच का ही तो पंज हुआ। और आप पानी को संस्कृत में आपह कहते ही हैं, और प का ब तो सामान्य होता है संस्कृत में। अब्ज कहते हैं हम कमल को, अब्ज को क्या कहते हैं? अपसु जायते इति अब्जम, अप और ज जुड़ के अब्ज बना। और व्याकरण के यहाँ कुछ छात्र बैठे हैं, ये बताएंगे कि अंत में प का ब होता ही है। तो पंजाब को हम फारसी क्यों माने? इसको हम संस्कृत शब्द का पश्चिमी उच्चारण क्यों ना माने? और वो पश्चिम जो भारत का अंग था। तो इस प्रकार मेरे मेरे विचार से हिंदू शब्द को हमें संस्कृत शब्द का पश्चिमी भारतीय उच्चारण मानना चाहिए, न कि यह ये मान लें कि ये फारसी का शब्द फारसी से भारत में आया है। अब कोई कहेंगे कि सांप्रदायिक हैं मिश्र जी, ये अपने मन की बोल रहे हैं, तो ये मैं एक पुस्तक से उद्धृत कर रहा हूँ। ये बच्चन सिंह हिंदी के लेखक रहे हैं। हिंदी साहित्य का दूसरा इतिहास इनकी पुस्तक है और इसके इस, इन पृष्ठों पे 18-19 पर इन्होंने कुछ विचार प्रकट किए हैं। तो इन्होंने रामविलास शर्मा शर्मा जी का मत दिया है। रामविलास शर्मा जी ने ये कहा था कि आ, सकार हकार कहीं हो गया होगा, तो स का ह हो गया हो, ब्राहुई में हुआ हो, कहीं और हुआ, तो ये पंक्ति आप पढ़ें। कुछ इतिहासकारों का अनुमान है कि सिंध में हड़प्पा सभ्यता के पूर्व कोई सभ्यता थी, उसके सभ्य लोग सिंधु को हिंदू, सप्त सिंधु को हत्त हिंदू बोला करते थे। कुछ दिनों तक वह भाग ईरानियों के अधिकार में था। ईरानियों को ये शब्द वहीं से मिले थे। इन्होंने इन्हें ज्यों का त्यों स्वीकार कर लिया। आर्यों ने हिंदू को सिंधु कर दिया तो कोई आश्चर्य नहीं। कुछ लोग इस प्रवृत्ति को ब्राहुई से जोड़ते हैं। अब ये बच्चन सिंह के विचार हैं और रामविलास शर्मा के विचार हैं, केवल मेरे विचार नहीं हैं। मैं कोई नई बात नहीं कह रहा हूं, मैं वही बात कह रहा हूं जो लोग पहले कह चुके हैं, और इसको थोड़ा और बलपूर्वक कह रहा हूं कि मैं नहीं मानता कि हिंदू शब्द फारसी का है। मुझसे आप पूछें तो ये संस्कृत शब्द का पश्चिमी भारतीय उच्चारण है और यही उच्चारण फारस में भी हुआ। फारस में लेखनी पहले थी तो वहां लिखा पहले गया, परंतु शब्द पहले बोला जाता है फिर लिखा जाता है। अतः ये मैं मानने को उद्यत नहीं हूं कि हिंदू शब्द फारसी का शब्द है। ये रामविलास शर्मा जी, और ये ये दक्षिणपंथी नहीं थे, ये समाजवादी थे। ये माओवादी साहित्य पर भी इनकी पकड़ थी और इन्होंने इन्होंने एक आ, आ, हिंदी के सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी पर भी इन्होंने काफ़ी इन्होंने बहुत काम किया है, काफ़ी बहुत काम किया है। तो आ, ये रामविलास शर्मा जी। तो चलिए अब हम बात करते हैं बाजारू खिचड़ी की, जो मैकॉले के मानस पुत्रों को बहुत प्रिय है खाने में। तो ये आ, ऐसी चर्चा आती है कि हरिवंश राय बच्चन जी ने कुछ लिखा था पढ़ने के लिए संसद में, तो नेहरू ने कहा ये तो आपने संस्कृत के इतने सारे शब्द घुसेड़ दिए हैं, अब इसको जो पढ़ रहे हैं वो अल्पसंख्यक हैं उपराष्ट्रपति, तो कैसे पढ़ेंगे, इसको आप बाजार हिंदुस्तानी बनाइए। तो बाजार हिंदुस्तानी जहां संस्कृत का, फारसी का, अरबी का अच्छे से मिश्रण हो, जैसे खिचड़ी में हम चावल डालते हैं, भात डालते हैं, दाल डालते हैं, अच्छे से मिश्रण करते हैं, तो बाजार हिंदुस्तानी ये नेहरूवाद की एक भारत को देन है और इस पर बहुत प्रेम है मैकॉले के मानस पुत्रों को। कहते हैं हम बाजार हिंदुस्तानी बोलेंगे, भाई हम तो हिंदी बोल नहीं सकते। तो अब ये बाजारू खिचड़ी कहाँ से आई? तो जो उर्दू भाषा है, उर्दू भाषा मूलतः भारतीय भाषा ही है, संस्कृत और प्राकृत से ही आई है। ये रऊफ पारेख हैं जो उर्दू कोशकार हैं, ये पाकिस्तानी हैं, इन्होंने उर्दू का एक कोश लिखा है। इनके इनके आकलन से, ये मेरा आकलन नहीं है, रऊफ पारेख का आकलन है, उर्दू की निन्यानवे प्रतिशत क्रियाएं संस्कृत और प्राकृत से आई हैं। किसी भाषा का प्राण उसकी क्रियाएं होती हैं। निन्यानवे प्रतिशत उर्दू की क्रियाएं संस्कृत और प्राकृत से हैं। और इन्होंने कहा है, यद्यपि इन्होंने एक और अन्य लेख में इन्होंने या किसी और उर्दू कोशकार ने कहा है कि उर्दू कोशों में पचहत्तर प्रतिशत शब्द संस्कृत प्राकृत मूल के हैं और 25 प्रतिशत अरबी फारसी मूल के हैं। ये 50 या 60 के दशक के लिखे हुए कोशों की बात है। रऊफ पारेख ने एक लेख में लिखा है कि उर्दू की अधिकांश संज्ञाएँ और विशेषण अरबी और फारसी से हैं। तो ये उर्दू की परिस्थिति है, जहाँ क्रियाएँ तो सारी की सारी लगभग संस्कृत प्राकृत से ही हैं, संज्ञाएँ और विशेषण बोलचाल में आजकल अधिकतर अरबी फारसी से हैं और बहुत अरबी, अरबीकरण और फारसीकरण कर भी दिया गया है। जो आप आज पाकिस्तान के किसी समाचार चैनल को सुनेंगे अथवा पाकिस्तान क्या, आप उर्दू भारत में ही बोली जाती है और मेरा कोई उर्दू से इतना कोई कोई घृणा नहीं है मुझे, मैं केवल हिंदी और उर्दू की बात कर रहा हूँ कि ये भिन्न भाषाएँ आज हैं। इतिहास में कभी एक रही हों न रही हों वो बात दूसरी है। आज यदि आप असदुद्दीन ओवैसी की शपथ लोकसभा की सुन लें, हिंदी भाषी उसमें कितने शब्द समझ पाएगा मुझे बता दें। मैं हिंदुस्तान के आईन पर हलफ उठाता हूँ, ये तो प्रारंभ नहीं, प्रारंभ के शब्द हैं, मुझे समझ में नहीं आते। मैं आप, मैं हिंदी में लेखन करता हूँ, मुझे समझ में नहीं आते। और आप ये न्यूज़ 18 का एक उर्दू का चैनल है, उसको मैं सुनूं, मैं मैं नहीं समझ पाता हूँ। उर्दू का बहुत अरबीकरण फारसीकरण किया गया है, हुआ है, किया गया है, जो भी है हो चुका है, जैसे भी हुआ हो। तो इतिहास जो भी हो, आज के समय हिंदी और उर्दू भिन्न भाषाएँ इतिहास में एक थी, आज भिन्न है, भिन्न बना दी गई हैं। और जो लोकप्रिय हिंदी, जिसे हम लोकप्रिय हिंदी कहते हैं, वो वस्तुतः हिंदी और उर्दू की खिचड़ी है, जो कि मैंने जैसा कहा, मैकॉले के मानस पुत्रों, मानस पौत्रों, मानस पौत्रियों, मानस पुत्रियों को बड़ी प्रिय है। अभी मैं यहाँ इस वक्तव्य पे ही दे रहा था तो दिल्ली की एक प्रख्यात कोई कोई शिक्षिका हैं, पीएचडी हैं, हिंदी के इतिहास में पीएचडी हैं, वो हंस रही थी कि ये वित्तीय विश्लेषक हिंदी पर कैसे बोल सकते हैं। और फिर वो कह रही थी कि अब हिंदी का इतिहास हमें वित्तीय विश्लेषक सिखलाएंगे, वो अंग्रेजी में कह रही थी। तो मैंने कहा कि आपको समस्या किससे है कि वित्तीय विश्लेषक हिंदी पर बोल रहा है, इससे समस्या है, तो वित्तीय विश्लेषक हिंदी में बोल सकता है, क्या समस्या है। और कह रही थी कि अब ये बताएंगे कि अरबी फारसी मुक्त हिंदी आर्य भाषा कैसे थी। तो मैंने कहा भाई मेरा वक्तव्य तो इस पर है कि अरबी फारसी मुक्त हिंदी कैसे बनाई जाए, आप इसको ये क्यों आप सोच रहे हैं कि मैं इतिहास की बात कर रहा हूँ। और जो अपने आप को हिंदी की हिंदी इतिहास की विदुषी कहती हैं, उनको ये पता नहीं कि आर्य भाषा शब्द आर्य समाज ने बहुत पहले प्रयोग किया हुआ है। दयानंद सरस्वती के अनुयायियों ने आर्य भाषा शब्द का 19वीं शताब्दी में जो उनका विषय वस्तु है, जो उनका विषय क्षेत्र है, उसमें प्रयोग किया हुआ है, उनको इसका ज्ञान नहीं है। और वो कह रही हैं वित्तीय विश्लेषक हिंदी के विषय में बताएंगे, तो यदि हिंदी के इतिहास वेद हिंदी नहीं जानते हो तो वित्तीय विश्लेषक बनाते तो क्या क्या आपत्ति है।
ठीक है, तो ये खिचड़ी परोसी भी गई हमको, बॉलीवुड, जिसे मैं कभी हास्य में मौलावुड कहता हूँ, बहुत परोसी, बहुत परोसी, इश्क, मोहब्बत, प्यार और पता नहीं क्या क्या। हम, मैंने जर्मन भाषा पढ़ी है, मैं छः मास तक मैंने बेंगलोर में जर्मन भाषा पढ़ी है। और मैं जब जर्मन पढ़ने गया था तो मुझे होक डॉइच सिखाई गई थी। होक डॉइच अर्थात उच्च जर्मन, हाई जर्मन, होक डॉइच बोलते हैं। आप वहां तब गुटन मॉर्गन सिखाते हैं, आप मोइन मोइन नहीं सिखाते हैं, जो आपको जर्मन की बोलियों का विषय में पता होगा। तो जर्मन सिखाते हैं तो हम होक डॉइच सिखाते हैं। अब अंग्रेजी सिखाते हैं तो हम क्या कॉकनी सिखाते हैं? नहीं, हम you know my feet plates of meat ऐसे ऐसा थोड़ी सिखाते हैं। अंग्रेजी सिखाते हैं तो हम स्टैंडर्ड इंग्लिश सिखाते हैं लोगों को। तो जब हम हिंदी सिखा रहे हैं तो हम बाजार हिंदुस्तानी क्यों सिखा रहे हैं? क्या ये बाजार की भाषाएं नहीं है? क्या ये जनसामान्य की भाषाएं नहीं है? परंतु आ, हम बाजार हिंदुस्तानी सिखाएंगे और सीखेंगे। हमारा प्रेम है और ये प्रेम बनाया गया है बहुत से लोगों से। और भाषा ऐसा है कि आप बचपन से कुछ सीखते आ रहे हैं, आप बाल्यकाल से कुछ सीखते आ रहे हैं, तो आपको इसका संज्ञान ही नहीं रहता। आप उसको ऐसे बोलते हैं जैसे आपको आ, आपको लगेगा कि ये तो हमारी भाषा का शब्द है, पर नहीं है। तो ये जो लोकप्रिय हिंदी है ये वस्तुतः हिंदी नहीं है, ये आज के समय हिंदी और उर्दू की खिचड़ी है। अब हम आते हैं आर्य भाषा हिंदी पर। अब आर्य का क्या अर्थ है? आर्य की आर्य की बात आप करें तो, आर्य अनार्य की बात करें तो सब लोग देखते हैं कि ये, सब लोग कहते हैं कि ये क्या बात हो रही है। आर्य शब्द का क्या अर्थ है संस्कृत में? आर्य के अर्थ हैं पूज्य, श्रेष्ठ, मान्य, सभ्य, सज्जन, साधु। सभ्य, सज्जन, साधु अमरकोश में आर्य के पर्याय बताए गए हैं। पुरी के जो मान्य शंकराचार्य हैं, जगतगुरु स्वामी निश्चलानंद सरस्वती जी, वो कहते हैं कि सभी वैदिक आस्तिक हैं, सभी आस्तिक पौराणिक हैं, सभी पौराणिक सनातन धर्मी हैं और सभी सनातन धर्मी आर्य हैं। तो आर्य को आप कह सकते हैं एक अर्थ में सभ्य, सज्जन, साधु, मान्य, और एक अर्थ में हिंदू, जो आर्य वैदिक सिद्धांत का सम्मान करता है, उनका अनुसरण करता है। तो आर्य भाषा हिंदी क्या है? आर्य भाषा हिंदी का अर्थ है संस्कृतनिष्ठ और प्राकृतनिष्ठ हिंदी, जिसमें संस्कृत प्राकृत की निष्ठा हो। ऐसा नहीं है कि हम अरबी फारसी का एक भी शब्द प्रयोग नहीं करें। जो दाल में लवण की भांति जिस मात्रा में यदि कुछ प्रयोग हो तो मुझे कोई आपत्ति नहीं है, क्योंकि ऐसा सभी भाषाओं में होता है। परंतु यदि हम एक भाषा का स्वरूप ही विकृत कर दें और उसमें इतने शब्द अरबी फारसी के घुसा दें कि एक सामान्य व्यक्ति को समझ में ना आए तो क्या कहा जाए? हम आएंगे कैसे हमारे बॉलीवुड में ऐसा हुआ है, उस पर भी हम आएंगे। तो आर्य भाषा कोई नया शब्द नहीं है। दयानंद सरस्वती ने और आर्य समाज के अनुयायियों ने आर्य भाषा शब्द का प्रयोग 19वीं शताब्दी में ही किया है। वे जिस भाषा का प्रयोग दयानंद सरस्वती जी ने अपने ग्रंथों के लेखन में किया उसको आर्य भाषा कहते थे, जो हिंदी ही थी, जो संस्कृतनिष्ठ हिंदी थी। और आर्य समाज से यद्यपि सैद्धांतिक मतभेद हैं मेरे, परंतु आर्य समाज ने जो कार्य हिंदी के लिए किया है वो बहुत सराहनीय है, क्योंकि वह ऐसा समय था जब लेखन में फारसी उर्दू का बोलबाला था। उस समय ऐसा लेखन करना और एक नई जन चेत चेतना जागृत करना, ये दयानंद सरस्वती और आर्य समाज का बहुत अच्छा कार्य था। और एक कड़ी भाषा के रूप में भी तब आर्य भाषा हिंदी आर्य समाज ने दी थी। तो आर्य भाषा हिंदी के क्या लाभ है? पश्चिम, पूर्व और दक्षिण भारत में जो भाषाएं बोली जाती हैं वे संस्कृत के निकटतर हैं आधुनिक हिंदी की तुलना में। मराठी संस्कृत मराठी में कभी कभी संस्कृत के शब्द ज्यों के त्यों बोले जाते हैं। क्षमस्व, क्षमस्व संस्कृत का क्रियापद है कि आप क्षमा कर दें, आप मुझे सह लें। और मैं गया एक एटीएम में, मराठी में लिखा हुआ था क्षमस्व। अब कन्नड़ा में बोलेंगे क्षमिसी। इसी प्रकार मैं बैंगलोर रहा, वहां तो मैं ऐसे सुंदर सुंदर शब्द देखता हूं, नाम धातुएं, उपयोगिसी। वहां होर्डिंग लगी रहती है तो लिखा रहता है संपर्किसी, संपर्क करिए, उपयोगिसी, प्रयोग में लाइए। और तो और वहां धारावाहिक जो आते हैं, जो कन्नड़ भाषा में धारावाहिक आते हैं, उनके विज्ञापन में आता है वीक्षिसी, देखिए, वीक्षा, वीक्षणम, संस्कृत में देखिए। तो ये भाषाएं संस्कृत के बहुत निकट हैं। ओडिया भाषा है या ओडिया भाषी भी हैं, बांग्ला भाषा है। और आधुनिक हिंदी आपने खिचड़ी बना रखी है। यदि हिंदी को आप आर्य भाषा बनाएंगे, इसको संस्कृतनिष्ठ करेंगे, तो पश्चिम, पूर्व और दक्षिण भारत के लोगों को हिंदी समझने में बहुत सरलता होगी। अब ये बॉलीवुड नहीं करेगा, क्योंकि बॉलीवुड का एक बहुत बड़ा ग्राहक भारत के बाहर है जो उर्दू बोलता है, फारसी बोलता है, अरबी बोलता है। तो ये हम ही को करना। दूसरा, वैज्ञानिक और प्रौद्योगिक शब्दावली आप कैसे बनाएंगे? जब तक आप संस्कृतनिष्ठ प्राकृतनिष्ठ नहीं करेंगे, संस्कृतनिष्ठ नहीं करेंगे, तब तक आप वैज्ञानिक और प्रौद्योगिक शब्दावली कहां से लाएंगे?
क्योंकि जो बाजार की भाषा है वो आपको गुरुत्वाकर्षण के सिद्धांत के लिए तो कुछ शब्द नहीं दे पाएगी। जो बाजार की भाषा है, जो हाट की भाषा है, वो आपको नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन का हिंदी तो नहीं बता पाएगी। क्या आवश्यक नहीं है इन वैज्ञानिक सिद्धांतों को हिंदी में समझाना? आज नासा विज्ञान पर हिंदी में वीडियो बना रहा है, तो नासा कुछ समझ के ही तो बना रहा है। और हम यदि जब तक वैज्ञानिक और प्रौद्योगिक शब्दावली अपनी नहीं लाएंगे तब तक हम इन सिद्धांतों को बच्चों तक, बालकों तक कैसे पहुंचा पाएंगे? तीसरा लाभ सांस्कृतिक पुनर्जागरण, जो भारत में बहुत आवश्यक है, उसके लिए भी भाषा शुद्धि एक बहुत बड़ा साधन है। अब आप कहेंगे क्या यह संभव है? आजकल तो सब लोग मिश्रित हिंदी बोलते हैं, तो ये संभव है कि नहीं है, असंभव है? तो एक उदाहरण मैं देता हूं। वर्ष 1628 में जो पत्राचार महाराष्ट्र में होता था, राजकीय पत्राचार राजाओं के बीच, उसमें पचासी प्रतिशत प्रतिशत शब्द अरबी फारसी मूलक प्रयोग में लाए जाते थे। ये अशोक केलकर ने लिखा है, जो मराठी साहित्यकार हैं। और 1728 में यह अनुपात घटकर मात्र 6 प्रतिशत हो गया। आप जानते हैं कारण कौन था? इंद्र जिमी जंभ पर, बाडव सुअंभ पर, रावण सदंभ पर, रघुकुल राज है। पौन बारी बाह पर, शंभुरति नाह पर, ज्यो सहस बाह पर, राम द्विजराज है। दावा द्रुमदंड पर, चीता मृग झुंड पर, भूषण वितुंड पर, जैसे मृगराज है। तेजतम अंश पर, कान जिमी कंस पर, त्यों मलेच्छ वंश पर, शेर शिवराज है, सिंह शिवराज है। तो शिवाजी महाराज का हिंदवी स्वराज्य की स्थापना तो इन्होंने की ही, परंतु मराठी के लिए इन्होंने एक तो इन्होंने संस्कृत का पुनरुत्थान कराया, राज व्यवहार कोश इनके समय लिखा गया, जिसमें उस समय अरबी फारसी के जितने शब्द राजकीय व्यवहार में प्रयोग में लाए जाते थे उनके लिए संस्कृत शब्द दिए गए। मराठी का जो आपने ये देखा, जो आज मराठी बची हुई है इतनी संस्कृतनिष्ठ, उसके पीछे शिवाजी और हिंदवी स्वराज्य और मराठा साम्राज्य का ही हाथ है। और मैं कहूंगा शिवाजी महाराज के राजकवि थे भूषण, जो लिखते थे ब्रज भाषा में, जिसको आज हिंदी का रूप माना जाता है। तो इन्होंने संस्कृत का, मातृभाषा का और अन्य भारतीय भाषाओं का कितना सम्मान किया और कितना कार्य किया। और यदि ये कर सकते हैं तो शिवाजी महाराज के अनुसरण पे हम और आप क्या नहीं कर सकते। तो असंभव कुछ नहीं, सभी कुछ संभव है।
तो मैंने कहा कि वैज्ञानिक शब्दावली आपकी बाजारू खिचड़ी हाट तक ही सीमित है। मैंने सोचा कल, ये कल ही की बात है, मैंने सोचा नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन, मैं एक आ, मैं सांख्यिकी के क्षेत्र से हूँ, स्टैटिस्टिक्स। अभी मैं आ रहा था यहाँ सांख्यिकी दिवस मनाया जा रहा है, स्टैटिस्टिक्स डे, बड़ा अच्छा लगा देखने पर सांख्यिकी दिवस, और वहाँ प्रफुल्ल चंद्र महालनोबिस का चित्र भी लगा हुआ था, जो जिनका मैं बहुत सम्मान करता हूँ। महालनोबिस डिस्टेंस सांख्यिकी में प्रयोग में लाया जाता है, जो श्रीनिवास रामानुजन के सहपाठी थे कैम्ब्रिज में। तो सांख्यिकी में नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन आप पढ़ाएंगे, मातृभाषा में पढ़ाएंगे, पढ़ाना चाहिए। नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन बड़ा मूलभूत सिद्धांत है गणित का और सांख्यिकी का। तो आप कैसे पढ़ाएंगे? या तो आप संस, आप बाजार की भाषा लेके नहीं चल पाएंगे, या तो आप संस्कृत से लेंगे या अरबी-फ़ारसी से लेंगे। तो हिंदी में कहते हैं, ये मैंने सब शब्दावली पुस्तकों से और गूगल सर्च से ली है, तो इसमें हो सकता है कुछ अशुद्ध भी हो, पर ऐसा मुझे इंटरनेट पर दिखा। हिंदी में कहते हैं प्रसामान्य बंटन, जो आवंटन कहते हैं ना, बांटने को, घरों का आवंटन हुआ है जिसमें घोटाला हुआ है, ऐसा बहुधा सुनने में आता है। तो <laughs> बंटन संस्कृत का शब्द है, जिसका अर्थ है बांटना। यही बांग्ला में भी है, स्वाभाविक बंटन, स्वाभाविक अर्थात नेचुरल, जिसको अंग्रेजी में कहेंगे। मराठी में सामान्य वितरण, वितरण प्रणाली कहते हैं, वितरण प्रणाली, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम को। गुजराती में प्रामाण्य वितरण, कन्नड़ में देखिए सामान्य वितरणे, वहाँ की प्रकृति है, नगर पालिके हो जाता है, वितरणे हो जाता है, वो कन्नड़ की प्रकृति है तो उसका सम्मान है। तेलुगु में सामान्य विभाजनम, मलयालम में साधारण वितरणम, तमिल में दोनों शब्द तमिल मूलक हैं और दोनों तमिल स्रोतों से ही लिए गए हैं, तो वो मैंने लिखा नहीं है यहाँ पे। संस्कृत से शब्दावली, अच्छा उर्दू में क्या कहते हैं नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन को? तो कहते हैं तकसीम नॉर्मल अथवा तौजी मामूल। तकसीम शब्द फारसी का है, संभवतः अरबी का है, फारसी का है जहां तक मुझे ध्यान है। तौजी शब्द अरबी से फारसी में आया है, मैं अरबी-फ़ारसी का विद्वान नहीं हूं तो पर ये दोनों वहीं से हैं, अरबी अथवा फारसी से। और मामूल, जैसे आप जानते हैं, साधारण, मामूली, जो आजकल साधारण शब्द हिंदी में। तो आप वैज्ञानिक और प्रौद्योगिक शब्दावली के लिए संस्कृत की ओर जाएंगे अथवा अरबी-फ़ारसी की ओर जाएंगे उर्दू में, मुझे कोई आपत्ति नहीं आप जिस ओर जाएं, लेकिन आप किस ओर जाना चाहेंगे? भारत में किस ओर जाना श्रेयस्कर है? आज भारत में सांस्कृतिक दासता यहाँ तक है कि सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार जो दिया जाता है विद्वानों को, बादरायण पुरस्कार, वो बहुत वर्षों तक संस्कृत, अरबी और फारसी में दिया जाता था।
संस्कृत तो समझ में आता है, भारत की भाषा है। आप उर्दू में दीजिए, उर्दू भारत की भाषा है, उर्दू में साहित्य अकादमी पुरस्कार मिलता है, मुझे कोई आपत्ति नहीं। लेकिन अरबी फारसी में आप बादरायण पुरस्कार दे रहे हैं, ये तुष्टिकरण नहीं है तो और क्या है? और अरबी फारसी में दे रहे हैं तो आरएमाइक में क्यों नहीं दे रहे हैं, तो गुरुमुखी में क्यों नहीं दे रहे हैं? तो तुष्टिकरण एक ही समुदाय का क्यों हो रहा है? ये बहुत, ये सब बाजारू हिंदुस्तानी, बाजारू खिचड़ी के जो प्रेमी रहे हैं, उन सब की ये देने हैं हमारे देश को।